तो हमारा कंसंट्रेशन का अगला टॉपिक है बच्चों मोलैरिटी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी। मोल फ्रैक्शन भी दोबारा ट्वेल्थ में वापस से आएगा आपको, मोलैरिटी आएगा, मोलैलिटी आएगा, तो समझ लो ये कंसंट्रेशन है क्या। ए फॉर एग्जांपल बच्चों, मोलैरिटी कैपिटल एम से डिनोट करते हैं। कैसे डिनोट करते हैं? कैपिटल एम से। ये देखो यहां पर ये क्या बताता है, सुनो। आपका सोल्यूशन, पहली बात तो आप लीटर में बात करोगे, किसमें बात करोगे? लीटर में। फॉर एग्जांपल मैं एक ना एग्जांपल के तौर पे आपको बता रहा हूं, आपने मान लीजिए दो मोल, दो मोल कोई सॉल्यूट डाला, समझ आ रहा है? सॉल्यूशन कितना लीटर है? फॉर एग्जांपल वन लीटर है। कितना लीटर है? मतलब एक लीटर में कितना मोल डाल दिया आपने? दो मोल। तो ये इसका क्या हो गया? मोलैरिटी हो गया। कितना मोल एक लीटर में, कितना मोल एक लीटर में। अभी फॉर एग्जांपल मैं बोलूं कि आपने चार मोल डाला दो लीटर में, तो ये कटेगा ना, और आंसर क्या आएगा? टू मोल पर लीटर। पर लीटर मतलब एक लीटर में दो मोल। तो अभी भी कॉन्सेंट्रेशन क्या है? सेम है। नहीं समझे बात को? आप अगर एक लीटर में दो मोल डालते हो, या मैं बोलता हूं दो लीटर में चार मोल डालते हो, कट करके क्या आएगा? वही आएगा ना, दो मोल। इसका मतलब अगर आपने दो लीटर में चार मोल डाला तो एक लीटर में दो मोल डाला हुआ है, तो कॉन्सेंट्रेशन ये हो गया। समझ आ रहा है? मोलैरिटी कौन सा वाला? मोलैरिटी वाला कॉन्सेंट्रेशन हो गया। अंडरस्टूड? तो मोलैरिटी क्या होता है? बहुत ही सिंपल है, कितना मोल आप एक लीटर में डाला हुआ है आपने एक लीटर सोल्यूशन में, तो एक लीटर सोल्यूशन में कितना मोल सोल्यूट है। सुनो बात को अच्छे से, एक लीटर सोल्यूशन में कितना मोल सोल्यूट है उसको बोलते हैं मोलैरिटी। उसको क्या बोलते हैं? अच्छा, अभी इसका ये वाला फॉर्मूला आप लॉन्ग टर्म तक याद नहीं रख सकते हो, लेकिन इसका एक दूसरा सिंबॉलिकल फॉर्मूला देता हूं मैं आपको, ठीक है? इक्वल टू करके लिख लीजिएगा। एन टू बता सकते हो क्या पढ़ोगे इसको? वेरी गुड, टू मतलब सोल्यूट होता है ना, तो number of mole of solute. समझ आ रहा है? देखो ये पूरे इतना सारा पूरा सेंटेंस को हमने सिर्फ सिंबॉलिकली इतने में बता दिया और इसको रीड भी वही कर रहे हो आप। एन यानी क्या होता है? नंबर ऑफ मोल, और टू यानी solute, number of mole of, खत्म हो गई कहानी। अच्छा, उसके बाद वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन काय में होना चाहिए? लीटर में होना चाहिए। तो यहां पर अपन वी लिखेंगे, बेस पे लिखेंगे सोल्यूशन और लिखेंगे इन लीटर। खत्म हो गया ये फॉर्मूला। बोलो समझ आया इतना? What is molarity? What is the formula for molarity? पहले फॉर्मूला करो फिर डेफिनेशन करो तो आपको समझ आएगा।
समझ आ रहा है? N two upon V of solution, volume of solution in litre, number of mole of solute divided by volume of solution. मतलब बेसिकली मोल पर लीटर बताता है ये कि एक लीटर में कितना मोल है सॉल्यूट का, दैट इज द मोलैरिटी। इसको क्या बोलते हैं? मोलैरिटी। अच्छा आप सुनो, ऐसे लिखने की जरूरत नहीं है आपको, it is the most widely used unit, ऐसा नहीं लिखना है आपको, ठीक है। तो आप बोलोगे आ, ये यहां से ये, ये वाला सेंटेंस भी लिख सकते हो आप, बाद में लिखना लगे, it is denoted by M, ठीक है, लेकिन पहले डेफिनेशन, डेफिनेशन यहां से लिखोगे आप। It is defined as the number of mole of solute present in 1 litre of the solution. समझ आ गया? ये क्या है? मोलैरिटी क्या है? क्या है मोलैरिटी? कितना मोल एक लीटर में प्रेजेंट है, कितना मोल सॉल्यूट एक लीटर में प्रेजेंट है, दैट इज व्हाट मोलैरिटी। समझ आ रहा है? It is the number of mole of solute present in 1 litre. बोलो हो गया definition. What is molarity? It is defined as the number of mole of solute present in 1 litre of solution. 1 litre of solution. Done. Formula हो गया, डेफिनेशन हो गया, खत्म। It is denoted by capital M, ये बाद में लिखो आप, डेफिनेशन लिखो, उसके बाद आप ये सेंटेंस लिखना चाहते तो लिखिए, ठीक है। चलो ये हो गया हमारा मोलैरिटी। अब मैं थोड़ा सा आता हूं बच्चों मोलैलिटी पर, ये वाला न्यूमेरिकल भी करवाता हूं, लेकिन उससे पहले आ जाते हैं हम लोग मोलैलिटी। काफी सिमिलर होते हैं इसके फॉर्मूले, आपको मैं बताता हूं। मोलैलिटी वाला कॉन्सेंट्रेशन, ये वाला कब हम लोग इस्तेमाल करते हैं, हम लोग इसको कब यूज करते हैं ये वाला कॉन्सेंट्रेशन? जब सुनो हम कोई सब्सटेंस को हीट कर रहे हो, क्या कर रहे हो? हीट कर रहे हो, ठीक है। तो जब हीट करते हैं तो क्या होता है कि जो मोलैरिटी वाला कॉन्सेंट्रेशन वो वॉल्यूम डिपेंडेंट होता है। क्या होता है? Volume dependent. अब हीट करोगे तो वॉल्यूम क्या करता है? एक्सपांड करता है। वॉल्यूम क्या करता है? एक्सपांड करता है। अभी जैसे गैसेस वगैरह में बात करूं, उसको हीट करूंगा तो वो एक्सपांड करेगा, तो उसका कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा? चेंज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चेंज हो जाएगा विद इंक्रीजिंग टेम्परेचर। तो हम लोग को ऐसा कॉन्सेंट्रेशन चाहिए जो टेम्परेचर डिपेंडेंट ना हो। तो अगर मैं आपसे बोलूं ये वाला मोलैरिटी और मोलैलिटी में क्या फर्क है, ट्वेल्थ में आपका सॉल्यूशन चैप्टर में इसको आप डिस्क्राइब करने वाले, लेकिन आप याद रखो मोलैरिटी हम लोग कब इस्तेमाल करेंगे, समझ आ रहा है? मोलैरिटी कब समझ, जब अपने कुछ हीट वगैरह नहीं कर रहे हैं हम लोग, क्योंकि हीट करोगे ना, क्योंकि मोलैरिटी डिपेंड करता है वॉल्यूम पर और वॉल्यूम डिपेंड करता है टेम्परेचर पर। अगर आप हीट करोगे तो वॉल्यूम चेंज होगा, वॉल्यूम बढ़ेगा, और जिसकी वजह से कॉन्सेंट्रेशन क्या हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। तो हमको ये कब इस्तेमाल नहीं करना है, जब आप टेम्परेचर चेंज कर रहे होंगे, जब क्या कर रहे हो या हीट कर रहे होंगे, समझ आ रहा है? तो जब आप कोई प्रैक्टिकल ऐसा कर रहे हो जहाँ पर आपको हीट करने की जरूरत पड़ रही है, तो आप वहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन मोलैरिटी में बात नहीं करोगे। तो फिर क्या में बात करेंगे? मोलैलिटी में बात करेंगे। क्यों? क्योंकि मोलैलिटी, इसका सिंबल स्मॉल एम दिया जाता है बच्चों, ठीक है। इस, इसका जो फॉर्मूला अगर आप देखोगे तो इसका फॉर्मूला यहाँ पर मैं लिखता हूँ एन टू, ऊपर सेम है ना जैसे वहाँ था, number of mole of solute. यहाँ पर देखो क्या लिखा, mass of solvent in KG. अब सुनो इसको कैसे सिंबल देना चाहिए आप बताइए। मास को क्या सिंबल देते हैं हम लोग? डब्ल्यू। ओके, तो यहाँ पर लिखता हूँ डब्ल्यू। सॉल्वेंट के लिए क्या बोलूँगा? वन, वेरी गुड, वन, और इधर लिख दूँगा इन केजी। क्या फर्क है पहले वाले और इसके अंदर? वो वाला वॉल्यूम डिपेंडेंट था, समझ आ रहा है? ये वाला मास, तो यहाँ पर मास थोड़ी चेंज होने वाला हीट करने से। तो हम लोग ये वाला, अ, कंसंट्रेशन कब इस्तेमाल कर सकते हैं? जब हमारे एक्सपेरिमेंट में टेम्परेचर हम लोग आपको चेंज करना है, ठीक है, तो वॉल्यूम तो चेंज होने वाली नहीं, तो ये वाला कंसंट्रेशन टेम्परेचर डिपेंडेंट नहीं होता है। याद रखिए बात को, molality does not depend on temperature. ये टेम्परेचर के साथ बदलेगा नहीं, ये हीट के साथ नहीं बदलेगा। ये देखो क्या लिखा हुआ है, इसको अंडरलाइन करो, समझा statement? Molality of solution does not change with temperature, ठीक है। तो जब भी हमको एक्सपेरिमेंट ऐसा करना होगा कि जिसमें आपको टेम्परेचर चेंज करना है, तो आप कंसंट्रेशन मोलैरिटी में बात नहीं करोगे, क्या में बात करोगे? मोलैलिटी। याद रखो मोलैरिटी इज टेम्परेचर डिपेंडेंट और molality does not depend on temperature, ठीक है। Often in chemistry laboratory solution is desired concentration is prepared by diluting solution of known higher. The solution of higher concentration also known as stock solution. ठीक है, ये पूछ सकता है आपको स्टॉक सॉल्यूशन किसको कहते हैं, ठीक है। तो जैसे लेबोरेटरी में आपने दो सॉल्यूशन प्रिपेयर किया, तो जो हायर कॉन्सेंट्रेशन वाला होगा, जिसका कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा, हायर होगा, ज्यादा होगा, उसको स्टॉक सॉल्यूशन भी कहा जाता है, ठीक है। देखो यहाँ पर the solution of higher concentration is also known as stock solution, ठीक है। तो आप कंसंट्रेशन बात कैसे करते हो? जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको दो सॉल्यूशन दिया, एक का मैंने बोला ये मोलैलिटी है, हाँ, क्या ये मोलैलिटी, मैंने बोल देता हूँ एक का पॉइंट वन स्मॉल एम है, यानी point one, zero point one molal, इसको क्या पढ़ेंगे? मोलालिटी के यूनिट को क्या पढ़ेंगे? देखो मोलालिटी का सिंबल भी स्मॉल एम है और यूनिट भी स्मॉल एम है, ठीक है। और भी यूनिट बताऊँगा मैं आपको। और जैसे मोलैरिटी होता है उसका सिंबल भी कैपिटल एम है, यूनिट भी कैपिटल एम। मोलैरिटी के जो यूनिट होगा उसको मोलार पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? मोलार पढ़ेंगे। 0.1 फॉर एग्जांपल ये 0.2 ऐसे दे दिया, मोलाल 0.2 मोलाल। अब किसका कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है? ये वाला ज्यादा है, तो ये स्टॉक सॉल्यूशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? स्टॉक सॉल्यूशन। तो स्टॉक क्या होता है समझ आया? The solution of higher concentration, जिसका कॉन्सेंट्रेशन क्या हो उसको स्टॉक सॉल्यूशन बोलते हैं कंपैरेटिवली। अच्छा, अब इधर आ जाओ, थोड़ा सा फॉर्मूला सभी बच्चे याद कर लेंगे, इससे पहले वाला और ये वाला सिमिलर ही है, बस वहाँ पर हम लोग क्या बोलते हैं, N two upon volume of solution in litre, और यहाँ पर क्या चेंज हो जा रहा है, एन टू वही है, अपॉन में मास ऑफ सॉल्वेंट आ जाएगा, यानी डब्ल्यू वन इन केजी हो जाएगा। समझ गए? अच्छा, डेफिनेशन आप देख लीजिए। ए what is molality? It is defined as number of mole of solute present in 1 kg of what? Solvent. उधर बोलते थे 1 लीटर ऑफ सॉल्यूशन, इधर बोलना है 1 केजी ऑफ सॉल्वेंट। समझ गए? सॉल्वेंट कौन? जिसमें आपने उसको घोला है, तो वो 1 केजी होना चाहिए, 1 किलो होना चाहिए। Okay, it is denoted by, देखो अभी फिर ये वाला स्टेटमेंट आप लिख सकते हो, it is denoted by small M, जैसा मैं वहाँ बता रहा था कि पहले डेफिनेशन करो, फिर सिंबल बताओ और फिर उसका फॉर्मूला बताओ। ये फॉर्मूला सभी बच्चे लिख लेंगे। अच्छा, इनके ना एक और यूनिट बताता हूँ मैं आपको जो फॉर्मूले से आएँगे। किधर से आएँगे? फॉर्मूले से। ये क्या है? नंबर ऑफ मोल सोल्यूट, तो इसका यूनिट होगा मोल। क्या यूनिट होगा? अब मास काय में बात कर रहे हो आप? केजी में, तो नीचे यूनिट क्या होगा? तो मोल पर केजी। क्या हो गया? अच्छा, which is also equals to small M. Small M मतलब मोलाल। क्या पढ़ेंगे इसको? ठीक है, तो मैंने कहीं पर ऐसे लिख दिया 0.1 स्मॉल एम, तो उसको क्या पढ़ोगे आप? 0.1 मोलाल, मतलब वो क्या गिवन है? मोलालिटी। समझे क्या गिवन है? अच्छा, इसके पहले वाला फॉर्मूला भी कर लीजिए, वहाँ पर आपने ये लिखा, ये लिखा, इसको नोट किया? जो भी बताते जा रहा हूँ लिखते जाओ सब, बहुत सारी चीज नहीं रहती है टेक्स्ट बुक में। सिंबॉलिकल फॉर्मूला, फिर उसका यूनिट ये वाला भी बता दिया और ये वाला भी याद रखो। क्या? डब्ल्यू वन इन केजी, ये दो लाइन बनाया मैंने, मोल पर केजी, मोल पर केजी को और क्या लिख सकते हैं बच्चों? हाँ, स्मॉल एम यानी मोलाल। इससे पहले वाला भी कर लो, इसके पहले वाला फॉर्मूला लिखा था N two upon We of solution, उसका यूनिट क्या बनना चाहिए? उधर पे फॉर्मूला था हमारा N two upon V in litre, सही है? इसका हो जाएगा मोल और इसका हो जाएगा तो मोल पर लीटर हो गया, तो ये मोल पर केजी में मेजर किया जाता है, वो मोल पर। अच्छा, और इसको कैपिटल एम लिखेंगे, इसको पढ़ेंगे मोलार। मोल पर लीटर को और क्या लिख सकते हैं, सभी बच्चे नोट करेंगे इसको। फॉर्मूला किधर लिखा है इसका? ये वाला लिख फॉर्मूला उसके आगे जो लिखा हुआ है, पहले लिखवा चुका हूं ना, उसके आगे लिखना, उधर आगे लिख रहे, इधर इक्वल करके, इधर इधर इक्वल कर, हाँ, N two upon volume of solution in litre, V और नीचे सॉल्यूशन, फिर उसके आगे यूनिट लिखो मोल पर लीटर। और क्या लिख सकते हैं बच्चों मोल पर लीटर को, और क्या बोल सकते हैं? कैपिटल एम यानी मोलार। सुनो काफी सिमिलर है तो कंफ्यूजन होने के चांसेस भी बहुत ज्यादा है। तो मोलार मोलाल, समझे? चलिए अभी हम लोग क्या करेंगे, ये दो न्यूमेरिकल बचे हुए हैं और ये graphical analysis, use of graphical analysis. देखो क्या होता है मालूम है, ये ग्राफिकल एनालिसिस बता देता हूं, फिर बाद में दो न्यूमेरिकल करा दूंगा, चैप्टर हमारे खत्म हो जाएगा। सुनो, जब आप प्रैक्टिकल करते हो बच्चों, ठीक है, लैब में, तो आ, हमने क्या निकालना है, एक रिलेशन निकालना है किसी गैस का। V is directly proportional to T। ये आगे चल के मैं गैस लॉज में बताऊंगा। V और T इन दोनों में डायरेक्ट रिलेशन है for any gas. Charles law बात करते हैं अपन, क्या बात करते हैं? Charles law. Charles law VT law होता है, वी और टी का। किसका? आगे चल के मैं बताऊंगा आपको। तो यहां पर क्या होता है बच्चों, आप टेम्परेचर बढ़ाते हो वॉल्यूम बढ़ जाता है किसी गैस का। किसी गैस को आप क्या करोगे, अगर हीट करोगे तो वो क्या करेगा, एक्सपांड करेगा। तो एक्सपांड करेगा तो उसका वॉल्यूम क्या होगा, बढ़ेगा। तो आपने फॉर एग्जांपल टेम्परेचर कुछ बढ़ाया तो वॉल्यूम इतना हो गया, फिर टेम्परेचर और बढ़ाया तो यहां पर वॉल्यूम कुछ थोड़ा बहुत कम हो गया। ऐसे ये आपकी रीडिंग्स है। क्या है आपकी ये रीडिंग्स, आपने इसको प्लॉट कर दिया ऐसे, ठीक है। टी की बहुत सारी वैल्यू पर बहुत सारे वॉल्यूम मिले आपको, तो आपने इसको प्लॉट कर दिया, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ऐसे। तो जब आप प्रैक्टिकल करते हो, बेसिकली फिजिक्स में आपको ज्यादा इस्तेमाल होता है, केमिस्ट्री में तो आप ग्राफ वगैरह इतना करते नहीं हो, समझ आ रहा है? फिजिक्स में आप लोग ग्राफ वगैरह बहुत बनाना होता है। तो अब इसको अगर मुझे आ, क्या नाम है, एक रिलेशन बताना है, तो आप क्या ऐसे जोड़ोगे इसको, ऐसे जोड़ोगे ये वाला? नहीं, ठीक है, तो ऐसे नहीं करते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, हमने बहुत सारे रीडिंग निकाला हुआ है। अगर मुझे इसका रिलेशन वाला ग्राफ बनाना है तो मैं क्या करूँगा, इनमें से बीच में से जाता हुआ एक लाइन बनाऊँगा, ठीक है। अगर कोई बीच में अगर लाइन मिल रहे हैं तो अच्छी बात है, अदरवाइज मान लो कुछ पॉइंट इधर है, कुछ पॉइंट इधर है। जैसे ये पॉइंट में देखो, यहाँ पर तीन पॉइंट इधर दिखाई दे रहे हैं और तीन पॉइंट ये लाइन में दिखाई दे रहे हैं, है ना। तो आपका जो लाइन होगी वो क्या होगी, इसके बीच में होगी। समझ आ रही बात? ठीक है, तो ऐसा अगर ग्राफ बनाओगे तो ये सही रिलेशन होगा, ठीक है। और यहां लास्ट में क्या बताना चाह रहा है कि ऑन एन एवरेज ये सब पॉइंट है ना, ठीक है, इक्वल डिस्टेंस पर होना चाहिए। ये दिखाई दे रहा है ये, तो ये एकदम से इस तरफ बनाओगे तो भी गलत हो जाएगा, एकदम से इस तरफ बना दोगे तो भी गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर तीन पॉइंट इससे थोड़ी दूरी पर है और यहाँ से तीन पॉइंट इससे कुछ दूरी पर है, एकदम बीच बीच में बनाया तो ये वाला ग्राफ आपका क्या होगा, एकदम सही होगा। तो वी और टी में रिलेशन क्या है, डायरेक्ट है। तो ये पॉइंट प्लॉट करने के बाद ये लाइन बनाया, इसका क्या मतलब है कि वी और टी में रिलेशन क्या है, मतलब टी बढ़ाओगे तो वी भी क्या होते जाएगा, बढ़ता जाएगा। तो ये ग्राफ एनालिसिस हो गया। अंडरस्टूड? ग्राफ समझ में आ गया कि क्या कैसे करोगे तो सही होगा। ये जितने भी पॉइंट्स होंगे उसके बीच में से जाना चाहिए, समझ आ रहा है? तो कुछ राइट में जितनी दूरी पर है उतना ही लेफ्ट में वो दूरी पर होना चाहिए, तब आपका ग्राफ क्या रहेगा, सही रहेगा। तो ये प्लॉटिंग को बेसिकली एक्सप्लेन किया गया। आइए इसको थोड़ा सा रीड कर लेता हूं मैं। Use of graph in analysis. Analytical chemistry also involves deducing some relation if any between two or more properties of matter under the study. One of the classic example is relation between temperature and volume. ठीक है, किसका, गैस का बात कर रहा हूं। Set of experimentally measured values of volume and temperature definite mass of gas upon plotting a graph paper appeared as in the figure. मतलब हमने क्या किया, टेम्परेचर और वॉल्यूम की बहुत सारी रीडिंग थी, उसको हमने प्लॉट कर दिया। उस पॉइंट को क्या कर दिया, जो जितने क्रॉस दिखाई दे रहे हैं वो पॉइंट्स है आपके, ठीक है, उसको प्लॉट कर देना है। फिर उसके बाद when the points are directly connected a zigzag pattern results. मतलब अगर आप डायरेक्टली कनेक्ट कर दोगे तो क्या मिलेगा आपको, एक zigzag पैटर्न मिलेगा, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं करना है। From this pattern no meaningful result can be deduce. अगर zigzag आ रहा है तो कोई मतलब निकल कर नहीं आएगा, तो वैसा नहीं करना होता है। अंडरस्टूड? zigzag नहीं करना है। अच्छा, zigzag pattern results due to many types of error. ये zigzag क्यों आ रहा है? क्योंकि जब आप एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो बहुत सारे एरर आ गए, जिसकी एरर की वजह से कुछ कभी कम हो गया तो कभी क्या हो गया, ज्यादा हो गया, एक लाइन में नहीं आया। अगर एकदम परफेक्टली कोई एरर नहीं होता तो आपके सारे पॉइंट एक लाइन में आते, और सब एक लाइन में आते तो वहीं से आप ड्रॉ कर देते थे। लेकिन ये क्यों ऐसा हुआ, जिगजैग क्यों आ रहा है, समझ आ रहा है? ड्यू टू एरर्स। जब आप एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहे होते हैं तो बहुत सारे एरर होते हैं जो कि आपने एरर पढ़ा है, रैंडम एरर और सिस्टमेटिक एरर्स पढ़ा है, नहीं पढ़ा है, उन एरर की वजह से ये रीडिंग हमारी ऊपर नीचे हो जाती है। अच्छा, अब इनको सही करने के लिए आप क्या करते हैं, सबको प्लॉट करते हैं और उसके बाद बीच में एक मीन निकाल लेते हैं, ठीक है। जितना नीचे पॉइंट्स है उतना ही क्या होना चाहिए, ऊपर इक्वी डिस्टेंस होना चाहिए, ये भी देखना होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, सी वाला जो डायग्राम था हमारे पास, शोज अ स्मूथ कर्व। नहीं तो फिर आप, आ, मतलब, आ, आप जरा इस तरफ आ गए, समझ आ रहा है, तो आपको थोड़ा और इधर जाना पड़ेगा, इक्वी डिस्टेंस पर होना चाहिए लगभग लगभग। शोज अ स्मूथ कर्व, तीसरा वाला क्या था ये, तीसरा वाला सी वाला, एक स्मूथ कर्व बना दिया आपने बीच में, है ना। और may be called an average curve, इसको क्या कहेंगे, एवरेज कर्व, जो बीच में से जा रहा है that is called as average curve. While और in the above example it happens to straight line and the inference is that. अब देखो ये वाले ग्राफ से आप क्या रिलेशन निकाल सकते हो, इधर से कुछ नहीं निकाल सकते, यहां से क्या निकाल सकते हो कि वी और टी में डायरेक्ट रिलेशन है। वी और टी में क्या है, आप टी बढ़ाते जाओगे वी बढ़ता चला जाएगा, तो इससे कुछ रिजल्ट निकल कर आ रहा है, इससे कोई रिजल्ट निकलेगा नहीं। अच्छा, उसके बाद while fitting it to the smooth curve, देखो ये जब आप स्मूथ कर्व बना रहे होते हैं तो आपको किस बात का ख्याल रखना है, care is taken that plotted points are evenly distributed, मतलब जो पॉइंट है वो इधर पे तीन है तो ऊपर तीन होना चाहिए, समझ आ रहा है, इधर दो है तो ऊपर दो होना चाहिए, तो इवनली डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, मतलब बराबर बराबर होना चाहिए। अब बोले सर आपने तो ऑडली बता दिया, इवनली मतलब ऐसा नहीं कि इवन नंबर होना चाहिए, समझ आ रहा है। अब जितने भी पॉइंट्स होंगे तो आधे इधर आधे इधर होना चाहिए, समझ आ रहा है। और अगर बीच में कोई, कोई पॉइंट ग्राफ के ऊपर आए तब भी चलेगा। मान लो फॉर एग्जांपल मेरे कुछ पॉइंट्स इधर आ रहे हैं, एक दो ऐसे करके, या एक यहां पर कहीं आ रहा है एक यहां पर, तो भी चलेगा। इधर तीन इधर है, तीन इधर है और दो लाइन के ऊपर है, समझ आ रहा है। तो आपको ड्रॉ करते वक्त इस बात का ध्यान रखना है। Mathematically even distribution is understood as follows. Even distribution का क्या मतलब है, from each point draw a perpendicular to the curve. आप क्या करोगे, इवन डिस्ट्रीब्यूशन का मैथमेटिकल का, मैथमेटिक्स में क्या मतलब है, सबसे आप एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे। देखो ये जो कलर ऐसे किया हुआ ना, तो हमने क्या किया हुआ है, पॉइंट से लाइन के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, देख लो सभी बच्चे। तो इवन डिस्ट्रीब्यूशन का क्या मतलब है अभी बता रहे हैं यहां पर, मैथमेटिकली क्या मतलब है, ठीक है।
From each point draw perpendicular to the curve. Perpendicular represent deviation of each point from the curve. Perpendicular क्या बता रहा है कि ये वाला पॉइंट अपने रास्ते से कितना डेविएट हो गया है, कितना भटक गया है, यानी कितना एरर है इसके अंदर, इसके अंदर कितना एरर है, इसके अंदर कितना एरर है। ये पॉइंट अगर इधर होता तो ये परफेक्ट होता, ये पॉइंट अगर इधर होता तो ये परफेक्ट होता, मतलब अगर ये लाइन पर होता तो परफेक्ट होता, ये लाइन से डेविएट हो गया, लाइन से अपने रास्ते से क्या हुआ है, भटक गया है, तो कितना भटक गया ये उसका डिस्टेंस बता, समझ आ रहा है कितना भटक गया ये उसका लेंथ बता रहा है। क्लियर है सभी बच्चों को? ओके, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आपको ये बताता है। Positive deviation are shown in red, जो इस तरफ गया है वह पिंक दिखाई दे रहा है वैसे, समझ आ रहा है, जो इस तरफ गया है ना, ऐसे आप एंगल कैसे मेजर करते हो ऐसे ना, तो जो इस तरफ दिखाई दे रहा है वो अपन क्या बोलेंगे, जो ऊपर की तरफ ग्राफ के कभी भी ऊपर दिखाई देता है ना उसको पॉजिटिव डेविएशन बोलते हैं, और जो नीचे की तरफ होता है उसको नेगेटिव डेविएशन बोलते हैं। ये भी आगे चल के आप सेकंड चैप्टर में पढ़ोगे, ट्वेल्थ के सोल्यूशन चैप्टर में। पॉजिटिव डेविएशन और याद रखो ग्राफ के ऊपर अगर चला गया तो पॉजिटिव डेविएशन, नीचे आ गया तो नेगेटिव डेविएशन होता है। तो आपका ये जो पिंक वाला वहां पर रेड लिखा हुआ है, तो रेड वाला जो है आपका बेसिकली क्या बताएगा, पॉजिटिव डेविएशन, और ये ब्लू वाले क्या बता रहे हैं, नेगेटिव डेविएशन। अच्छा, take sum of all the red perpendiculars, मतलब आप क्या करोगे, ये सारे रेड वाले को प्लस कर लो, ये सारे डिस्टेंस को क्या कर लोगे, प्लस कर लेंगे, फिर सारे ब्लू वाले जो दिखाई दे रहे हैं उसको प्लस कर लो, ठीक है। और take sum of all the red perpendiculars and all the blue perpendiculars separately, अलग अलग। If the two sums are equal, अगर दोनों का सम क्या आता है, इक्वल आता है, मतलब ये इवन डिस्ट्रीब्यूशन होगा। नहीं समझे बात को? आपको वहां पर पॉइंट के हिसाब से इवन ऑड नहीं बोलना। इवन डिस्ट्रीब्यूशन का क्या मतलब है मैथमेटिकली, आप हर एक पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे, परपेंडिकुलर क्या रिप्रेजेंट करता है, डेविएशन फ्रॉम दी कर्व, समझ में आ रहा है? अच्छा, सारे ब्लू वाले और सारे रेड वाले को प्लस कर लो, अगर उनका सम बराबर आता है तो आप बोलोगे इवन डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। Curve drawn shows the experiment points in the best possible representation, और इसका मतलब है नियरली इक्वल आ रहा है, इसका मतलब एग्जैक्टली इक्वल आने की जरूरत नहीं है, हाँ नियरली इक्वल आ रहा है या इक्वल आ रहा है, तो आप समझ जाओ कि आपने जो ग्राफ बनाया है वो बेस्ट रिप्रेजेंटेशन है वी और टी का, समझ आ रहा है, परफेक्ट ग्राफ है। अंडरस्टूड? क्या ये समझ आ गया प्लॉटिंग वाला कहानी? ठीक है, कैसे प्लॉट करोगे तो क्या मीनिंगफुल रिजल्ट निकल कर आता है, जिगजैग से कोई मतलब नहीं निकल कर आता है, आपको उनका एक एवरेज कर्व बनाना पड़ता है। क्या बनाना पड़ता है, एवरेज कर्व। और पॉइंट्स कैसे डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, इवनली डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए। इवन डिस्ट्रीब्यूशन का क्या मतलब है कि आप सारे पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे, वो सारे डिस्टेंस नीचे वाले और ऊपर वाले अगर इक्वल या नियरली इक्वल आते, मतलब आपने जो ग्राफ बनाया वो उसका बेस्ट रिप्रेजेंटेशन है। अंडरस्टूड? आपने सही ग्राफ बनाया हुआ है। अब सिर्फ हमको क्या करना है, ये दो न्यूमेरिकल करना है बच्चों, और इसमें ना दो ही बचा है ना, तीन का है, तीन है, मास परसेंट का भी है, हाँ ठीक है, फटाफट कर लेते हैं इसको। अच्छा यहाँ पर ना एक, अ, एमसीक्यू था इस पे, किधर गया, इधर देखो, क्या ये इसका आंसर बता सकते हो? ये जो टॉपिक अभी क-, करवाया उसके बेसिस पर है। When two properties of system, जैसे वॉल्यूम, टेम्परेचर, हम लोग वो प्रॉपर्टी है जिसको आप रिलेट कर रहे हैं आपस में, आर मैथमेटिकली रिलेटेड, अगर ये मैथमेटिकली एक दूसरे से के साथ में क्या है, कुछ रिलेशन रखते हैं, ठीक है, to each other, the relation can be deduced by working out mean deviation, mean निकाल के, plotting a graph, calculating relative error, all of the above, all the above theory. क्या आंसर आएगा यहाँ पर? All, all the above, all the above three, मतलब ये सारे बोल रहा है। नहीं तो रिलेशन निकालने के लिए आप ग्राफ प्लॉट करोगे ना, working out mean deviation, relative error क्यों निकालूँगा मैं? रिलेशन, बी ऑप्शन इसका करेक्ट रहेगा, ठीक है। प्लॉटिंग अ ग्राफ, अगर दोनों एक मैथमेटिकली एक दूसरे से रिलेट कर रहे हैं तो आप उसका एरर थोड़ी निकालोगे, समझ आ रहा है? आप क्या करोगे, उनका ग्राफ बना दोगे, तो plotting a graph is correct answer, ठीक है। रिलेटिव एरर क्यों निकालेंगे, मीन डेविएशन क्यों निकालेंगे, ठीक है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। और भी एमसीक्यू आप ट्राई कर सकते हैं, अच्छे एमसीक्यू है, ठीक है। चलो यहाँ पर ये न्यूमेरिकल है, फटाफट फटाफट ये तीन न्यूमेरिकल कर लेते हैं, चैप्टर हमारा ओवर। ए चलो बच्चों ध्यान देंगे सभी बच्चे। Solution is prepared by adding 2 gram of substance A to 18 gram of water. मतलब आपने कोई ए सब्सटेंस लिया, उसको वाटर में डाल दिया, पानी में डाला, वो 18 ग्राम है और 2 ग्राम आपने डाला। मुझे बताओ सोल्यूशन कितने ग्राम का बनेगा, है ना? सिंपल है। ये ए जो सब्सटेंस है वो मेरे लिए सोल्यूट हो गया। तो आप डेटा क्या लिख सकते हो बच्चों, सुनो। और पूछा क्या है, calculate mass percent of solute. मुझे बताओ ये सब्सटेंस ए कौन है, सल्यूट है ना, उसका मास कितना ग्राम, बराबर। और वाटर मेरे पास कौन है? Solvent. Water is a universal solvent, याद रखिए। तो डब्ल्यू वन एटीन ग्राम हो जाएगा। और पच-, पूछा क्या है अपने को बच्चों? मास परसेंट, क्या पूछा हुआ है? मास परसेंट किसका? सल्यूट का, ये पूछा हुआ है। ऑफ लिख देना, ऑफ सल्यूट सोल्यूशन। ये कौन बताएगा formula? Mass percent of solute का फॉर्मूला क्या है? Very good, W two upon W one plus W two into, तो सीधा सीधा सॉल्व हो जाएगा ना ये। डब्ल्यू टू कितना है? टू, और ये टू प्लस एटीन यानी ट्वेंटी हो जाएगा। एक जीरो से ये कैंसिल कर देते हैं, दो एक का दो ही, टेन आ गया। कितना परसेंट आ गया बच्चों? टेन परसेंट। जब आप लिखोगे तो लिखने का बाय मास, क्या लिखोगे? बाय मास, मतलब परसेंट जो है वो मास के हिसाब से बात कर रहे हैं, तो टेन परसेंट बाय मास। कितना आसान हो गया, अंडरस्टूड? चलो जल्दी करेंगे इसको, तो अगला सवाल करते हैं। अच्छा, सॉल्वेंट कितना परसेंट होगा कौन बताएगा? नब्बे। फॉर्मूला लगाओगे हंड्रेड माइनस टेन परसेंट, पूछा तो, पूछा तो करना, नहीं तो नहीं। ए चलो अगला सवाल है, जरा इसमें देखते हैं इसका डेटा क्या गिवन है बच्चों। कैलकुलेट मोलैरिटी, क्या निकालना है अपने को? कैपिटल एम, फॉर्मूला मालूम है, N two upon V of solution in litre. कहानी चल रही है एनएओएच की, किसकी चल रही है? तो ये मेरे लिए सोल्यूट हो जाएगा। हाँ, ये कौन हो जाएगा? In the solution NaOH in the solution prepared by dissolving its four gram, यानी ये कितना ग्राम आप डालोगे? तो ये मेरे लिए सोल्यूट है, सोल्यूट चार ग्राम है, मतलब डब्ल्यू टू कितना हो जाएगा? चार ग्राम। अब बोलेंगे सर डब्ल्यू टू तो यूज ही नहीं होता इसके अंदर, बताता हूं रुको। In enough water to form 250 ml of solution, मतलब आपने काफी पानी में उसको मिलाया और सोल्यूशन कितना एमएल बना? 250 एमएल। ये कौन है बताओ? 250 ml ऑफ सोल्यूशन, मतलब वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन हो गया, लेकिन ये मिलीलीटर में गिवन है, अपने को क्या में चाहिए होता है? लीटर में। अंडरस्टूड? अच्छा, तो मैं सीधा सीधा डेटा लिखता हूं, फिर मैं आपको बताऊंगा फॉर्मूले में हम लोग क्या मॉडिफिकेशन कर सकते हैं जिससे ये फॉर्मूला मेरे लिए आसान हो जाएगा।
डेटा मास ऑफ सॉल्यूट दिया हुआ है कितना बच्चों? 4 ग्राम। अच्छा, कहानी चल रही है NaOH की, यहां पर सॉल्यूट कौन है ये आप ध्यान रखिएगा, इसको लिख लीजिएगा कि मेरे पास सॉल्यूट कौन है इधर पे। NaOH को पानी में डाला है, ये मेरा सॉल्यूट है, और पानी तो आपको मालूम ही है कि सॉल्वेंट ही रहेगा, वाटर इज यूनिवर्सल, पानी साथ में आया पानी सॉल्वेंट रहेगा, और जिसको भी उसमें ऐड किया हुआ है हाँ वो सॉल्यूट होगा, मिलके सॉल्यूशन बनेगा। ये NaOH कौन है समझ में आ रहा है? ठीक है, और 4 ग्राम दिया है। क्या आप इसका मोलार मास बता सकते हो बच्चों? M2 of solute, M of solute यानी M2, molar mass, molar mass Na 23, मैं ऐसे ब्रैकेट में चाहिए तो NaOH लिखता हूं, 23 प्लस 16 प्लस 1, 40 ग्राम पर मोल। क्या ये आ गया बच्चों? क्लियर है? ओके, मैंने ये क्यों निकाला अभी आपको समझ आएगा। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन मुझे चाहिए फॉर्मूले में लीटर में, लेकिन दिया, दिया किसमें बच्चों? गिवन आपको काय में है? एमएल में। चलो लॉजिकली भी बता सकते हो उसको, सुनो, 2.5 लीटर, तेरा मैथ्स कच्चा है रे। सुनो लॉजिकली कैसे, 1000 एमएल 1 लीटर, हाँ 1000 एमएल, 500 एमएल आधा यानी 0.5, 500 का 0.5 बोला आपने, 250 का 0.25, ढाई की जरूरत है। अच्छा अभी मैथमेटिकली मिली मतलब माइनस थ्री, और पॉइंट अगर आपने 3 पीछे लिया तो plus three, plus three minus three क्या हो जाएगा? जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, लीटर में कन्वर्ट हो। हाँ ये पाव है ये, समझा, डाई नहीं, 0.25 लीटर। एक क्लियर है यहां तक? डायरेक्ट समझ में आ रहा है तो ठीक है, नहीं तो, नहीं तो मैथमेटिकली भी करो। ये पूछा क्या है? कैपिटल एम मतलब मोलैरिटी, मोलार नहीं, कैपिटल एम इज क्वांटिटी, यहां पर मोलैरिटी पूछा है। जब आप यूनिट लिखोगे तो मोलार बोलोगे उसको। समझो कि कहां पर मैं मोलार और कहां मोलैरिटी बोल रहा हूं। जब मैं क्वांटिटी की बात कर रहा हूं, कॉन्सेंट्रेशन की बात कर रहा हूं, तो वो मोलैरिटी है। यूनिट की बात करूंगा तो आप मोलैरिटी का यूनिट मोलार बोल सकते हो। सॉल्यूशन फॉर्मूला लगा देते हैं, N two upon volume of solution in litre. अब अगर आप गौर से देखोगे तो मेरे पास एन टू तो है ही नहीं, कौन नहीं है? आप कौन बताएगा आपको एन का फॉर्मूला कितने बच्चों को पता है?
एन के हमने तीन फॉर्मूले पढ़ रखे हैं। डब्ल्यू बाय एम वाला फॉर्मूला पता है ना, लेकिन N2 की जगह क्या आएगा? W2 upon, तो N2 के लिए क्या हो जाएगा? थू थू हो जाएगा। तो अगर आप N2 की जगह लिखते हो W2 upon में इधर M2 आ जाएगा और फिर इनटू में volume of solution in litre हो जाएगा। एक N अपॉन एन ए भी तो है ना? हाँ नहीं नहीं पढ़ा है? हाँ एक वॉल्यूम वाला किया है। एक मिनट रुक। ए नंबर ऑफ मॉलिक्यूल का फॉर्मूला पढ़ा है? इसको यहाँ लेगा तो एन का फॉर्मूला एन अपॉन एन नहीं होगा। तीन फॉर्मूला पढ़ा हमने नंबर ऑफ, हाँ वो नंबर ऑफ पार्टिकल या नंबर ऑफ एटम जब निकालते तब करते। ये इधर ध्यान देंगे सभी बच्चे, बहुत इजीली यहाँ पर आप सॉल्व हो जाएगा। फॉर्मूला मैंने मॉडिफाई कर लिया है। अगर आप देखोगे आपके पास W2 है, आपके पास M2 भी हमने निकाला हुआ है और हमारे पास ये भी है, ठीक है। W2 कितना बच्चों? 4, M2 कितना? 40, ठीक है। कोई बता सकता है ये कितना? 0.25। 0.25 को पता है आप 1/4 लिख सकते हो, ओके। तो ये 25 से मल्टीप्लाई भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। 40 इंटू आप क्या कर दोगे, ये 1 बाय ये 4 से ये 4 कटेगा यानी 10 बचेगा। 4 अपॉन 10 क्या हो जाएगा बच्चों? पहले मैं चाहिए तो लिख देता हूं, 4 बचा नीचे 10 बचा, इसको सॉल्व करेंगे 4 अपॉन 10 क्या हो जाएगा? 0.4 what capital M molar. समझ आ रहा है? और क्या लिख सकते हो? और 0.4, अच्छा यूनिट की लिखता हूं ना सिर्फ, मोल पर लीटर भी लिख सकते हो आप। I hope समझ में आ गया, हो गया इजीली सॉल्व। एक ही फॉर्मूला लगाया, उसको मॉडिफाई किया और आंसर आ गया। समझ आ रहा है? दूसरा तरीका क्या है, आप N2 अलग से निकाल लो फिर इसमें पुट करो, समझ आ रहा है? लेकिन वैसा मत करो, आप डायरेक्टली वो फॉर्मूले को मॉडिफाई करके एक ही बार कैलकुलेशन होगा आपका। चलो बस अभी एक क्वेश्चन बचा, चलो नेक्स्ट बात करें।
अच्छा ये सुनो, हमारा अगला सवाल है, इसके अंदर आप देखोगे मोलैरिटी गिवन है और मोलैलिटी पूछा है, और थोड़ा सा घुमाएगा सवाल अपने को बहुत, तो ध्यान देंगे सभी बच्चे। डेंसिटी ऑफ थ्री मोलार, तो मैं एक काम करता हूं, आपको समझ आ रहा है ये क्या है? Three molar solution, concentration given है, कौन सा वाला? मोलैरिटी। क्या गिवन है? मोलैरिटी गिवन है। थ्री मोलार गिवन है, कॉन्सेंट्रेशन बोल रहा है, मतलब मोलैरिटी। तो आप क्या लिखोगे डेटा के अंदर लिख सकते हो आप, कैपिटल एम मुझे थ्री एम है, और थ्री एम का दूसरा एक और मतलब निकलता है थ्री मोल पर लीटर, सही है? इसका मतलब एक लीटर में कितना मोल है? सॉल्यूट कितना मोल होगा? नहीं समझे बात को। थ्री मोलार सॉल्यूशन बोल दिया ना मैंने आपको, इसका मतलब थ्री मोल पर लीटर यानी एक लीटर में कितना मोल है। ओके, और बात चल रही है एनएसीएल का सोल्यूशन है पानी के साथ में, समझ आ रहा है? अब बोला नहीं है कोई कौन है किसके साथ है, तो पानी के साथ ही सोल्यूशन होगा इसका, ये बात ध्यान रखना। जो सोल्यूशन बनाया गया वो किसके साथ बनाया गया? तो नमक को पानी में डाल के ये बनाया गया, तो आपको याद रखना है कि कौन होगा पार्टनर, कौन होगा इसका, सॉल्वेंट कौन होगा, वाटर रहेगा। बोला नहीं है क्वेश्चन में कहीं पर भी, ठीक है। अच्छा अब सुनो, तो यहां पर सोल्यूट कौन हो गया ये डिसाइड कर लो पहले। सोल्यूट कौन है बच्चों? एनएसीएल है। कौन है? और सॉल्वेंट कौन है? वाटर है, या एच टू ओ लिख देता हूं, ये भी डिसाइड कर लेने का पहले। हाँ, तो मेरे पास जो सोल्यूट है एनएसीएल, उसका नंबर ऑफ मोल कितना होगा एक लीटर में बच्चों? थ्री मोल। कितना मोल? थ्री मोल। ये बात समझ में आ गई? यहां से क्या निकाला आपने? ये मोलैरिटी से क्या निकाला मैंने? मोलैरिटी से मोल निकाला। थ्री मोलार बोला है मतलब तीन मोल पर लीटर, यानी एक लीटर में कितना मोल होगा? तो एन टू मुझे मिल गया तीन मोल है। कितना मोल है? अच्छा, आपका जो सोल्यूशन है ना बच्चों, उसकी डेंसिटी गिवन है। क्या गिवन है ये? What is this? Density. आप चाहे तो डी इस्तेमाल कर सकते हैं या रो इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। रो कर देते हैं, हमने इसको फिजिक्स में इस्तेमाल किया ना डेंसिटी के लिए। रो डेंसिटी किसका लिख रहा हूं यहां पर मैं? सोल्यूशन, ठीक है। कितना है? 1.25 ग्राम पर एमएल या एमएल इनवर्स बोला है, तो मैं पर एमएल लिखता हूं ताकि आपको समझ आए। इसका क्या मतलब है कौन बताएगा? 1.25 ग्राम एक एमएल का, एक एमएल अगर सॉल्यूशन है आपका तो उसका कितना मास है? मास कितना है? 1.25, ठीक है। अच्छा, कहानी तो चल रही है एक लीटर की, कॉन्सेंट्रेशन में किसकी बात चल रही है? तो अगर आपको एक एमएल का पता है कि 1.25 ग्राम होता है, तो एक लीटर मतलब कितना एमएल होता है?
हजार एमएल। तो हजार एमएल का कितना ग्राम होगा? 1250 इंटू वन थाउजेंड करेंगे। तो इसको यूनिटरी से कर सकते हैं अपन, इसको क्या कर सकते हैं? यूनिटरी से सॉल्व कर सकते हैं। यहां से हमको क्या निकल कर आता है कि एक एमएल सॉल्यूशन का मास कितना है? 1.25 ग्राम। मास कितना है? अच्छा, तो हजार एमएल का कितना होगा? देखो 1 लीटर और आप लिख सकते हो हजार एमएल। तो मैंने क्या कर दिया यहां पर हजार से मल्टीप्लाई कर दिया, तो इधर भी करना पड़ेगा। तो 1.25 इंटू हजार कितना हो जाएगा? 1250 ग्राम। समझ आ रहा है? आपने यहां पर क्या किया, 1.25 इंटू हजार कर दिया, तो ये कितना हो जाएगा? 1250। सिंपली मल्टीप्लाई करके देखो आप, पॉइंट शिफ्ट करके देख लो यार, 1.250, 1.25 समझ लो, और इंटू हजार करा मतलब टेन रेस टू थ्री होता है ना, तो यहां पर एक जीरो कंसिडर कर लो, पॉइंट को तीन आगे कर लो, तीन आगे किया तो माइनस थ्री प्लस थ्री क्या हो जाएगा, आंसर क्या आएगा? 1250। इसका मतलब यहां से क्या समझ आ रहा है, डब्ल्यू ऑफ, ये किसकी डेंसिटी थी? सोल्यूशन की। ये मास किसका आएगा? सोल्यूशन का। किसका आएगा? सोल्यूशन का। तो मास ऑफ सोल्यूशन कितना है? 1250 ग्राम पर लीटर। फिलहाल लिख दो तो आपको समझ आएगा कि एक लीटर का इतना मास है, और वहां पर भी अपन एक लीटर में कितना मोल है ये बात कर रहे हैं। अच्छा, मोलैलिटी निकालने के लिए मेरे लिए सवाल क्या पता है? सवाल है मेरे लिए स्मॉल एम क्वेश्चन मार्क, ये निकालना है। कौन बताएगा स्मॉल एम मोलैलिटी का फॉर्मूला क्या था? Number of mole of solute मेरे पास है अपॉन डब्ल्यू वन यानी सॉल्वेंट का मास केजी में नहीं है। इससे क्या निकल कर आया? सिर्फ मुझे सॉल्यूशन का मिला। अब एक काम करते हैं, अगर सॉल्यूट का मास पता चल जाए मुझे, मैं एक नंबर देता हूं आपको समझो, पूरे सॉल्यूशन का मास कितना है? 1250। अगर मैंने सॉल्यूट का निकाल लिया, क्योंकि सॉल्यूट का मोल पता है मुझे और सॉल्यूट का फॉर्मूला भी पता है कौन है, NaCl है, ठीक है, तो मैं उसका W निकाल सकता हूं। अगर मान लीजिए उसका W 200 आता है, कितना आता है? ये आया है 1250 सॉल्यूशन का, और सॉल्यूट कितना आ रहा है? सॉल्यूट का मास मान लो 200 आ रहा है, तो सॉल्वेंट का कितना होगा? 1050 होगा कि नहीं होगा? फिर बाद में उसको केजी में कन्वर्ट कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको अप्रोच करना है। तो अभी पहला हमारा काम क्या करना पड़ेगा, मुझे W2 निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा? W2। तो यहां पर मैं सॉल्यूशन एक्चुअल में आपका शुरू हो चुका है यहां से, यहाँ से आपका सोल्यूशन शुरू हो चुका है। ये तो गिवन लिखा और क्या फाइंड आउट करना है, अंडरस्टूड। यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ जरा ध्यान देना। पहले स्टेप में मैंने ये फाइंड आउट किया, सेकेंड स्टेप में मैं W2 निकालता हूँ बच्चों। क्या निकालता हूँ? W2 का फॉर्मूला क्या आप W is equal to M N नहीं बोलते हो? तो 2 बोला है तो ये भी 2 2 हो जाएगा। क्या आपको पता है मोलार मास ऑफ NaCl कितना आएगा? M2 ऑफ NaCl बता सकते हो क्या? ये कितना होगा? 23 प्लस 35.5 कितना हो जाएगा ये बच्चों? ओके, आई होप ये समझ में आ गया। मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, 58.5 रख सकता हूँ, इंटू 3 कर देता हूँ, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव, ठीक है, 17, और राइट से एक के बाद पॉइंट। ए व्हाट इज दिस? मुझे W ऑफ सॉल्यूशन पता चल चुका है, W2 पता चल चुका है, मैं W1 निकालूँगा क्यों पहले ये बताओ। W1 क्यों निकालना चाह रहा हूँ मैं? क्योंकि मोलालिटी में अपॉन में कौन होता है? W1 होता है, इसलिए मेहनत चल रही है इतना। अच्छा, तो आपको पता है W1 कैसे निकलेगा? W ऑफ सॉल्यूशन में से W2 निकाल दोगे, पूरे सॉल्यूशन में से सॉल्यूट का मास निकाल दूँगा तो बचेगा किसका? सॉल्वेंट का। नहीं समझे बात को। ये है 1250 और ये कितना है? 175.5। कितना आ जाएगा बच्चों आपका? इधर पे आप एक जीरो ले लीजिए, टेन माइनस फाइव फाइव हो जाएगा, nine minus five four, four minus seven, fourteen minus seven seven, फिर eleven minus one ten, one zero seven four point five. सही है? ये क्या आया बच्चों आपका? ग्राम में आया डब्ल्यू वन, लेकिन हमको जो फॉर्मूले में इस्तेमाल करना होता है वो काय में करना होता है? केजी में। तो केजी करना बहुत सिंपल है। के यानी क्या? किलो। किलो का 10 का पावर कितना होता है? थ्री, थ्री कितना? 3। तो अगर मैं पॉइंट को 3 पीछे ले लेता हूँ, कितना पीछे ले लेता हूँ? हाँ, तो पीछे का पी क्या होता है? ओके, 1.0745 और टेन रेस टू थ्री ग्राम यानी किलोग्राम। समझ गए? पूरा स्टेप लिखूं क्या मैं? डायरेक्ट समझ आ जाएगा ना? ओके, तो ये किलोग्राम में कन्वर्ट हो चुका है बच्चों। अब जो जो रिक्वायरमेंट था वो हमने निकाल लिया है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, तीसरे स्टेप में आप इधर पे अप्लाई कर सकते हो। ए स्मॉल एम का फॉर्मूला बताएँगे, N two upon W one in KG. N two is how much? 3। W one अभी निकाला, समझ गए? अब बस इसको आपको डिवाइड करना है और आपका आंसर आ जाएगा बच्चों। तो आप इसको कैसे करोगे? लॉग से कर लेना इसको। डिवाइड कैसे करना पड़ेगा आपको? यहां पर फिलहाल मैं ऐसे कर ले रहा हूं, 3 डिवाइडेड बाय 1.0745, कितना आ रहा है ये? ठीक है, बा-, बोलेंगे मोल पर केजी। ये और क्या बोल सकते हैं बच्चों? स्मॉल एम लिख सकते हैं। तो दिस इज योर आंसर बच्चों। अंडरस्टूड? 2.79। देख लो इसको कैसे करना है। हाँ बस चलो फटाफट करेंगे। एमसीक्यू डिस्कस कर ले, क्या बता जरा। Article which of the following quantitative in nature, ठीक है, गलत है। SI unit of mass is kg. Figure 3, अगला नंबर 4। अच्छा, आपके लिए कुछ होमवर्क दे रहा हूं मैं, इस, अभी पीछे के क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूं मैं। क्वेश्चन नंबर 3 और 4 आप सभी बच्चों के पास नोट्स अवेलेबल है, तो आपको क्वेश्चन नंबर 3 के पूरे न्यूमेरिकल्स, 4 के पूरे न्यूमेरिकल्स करके आने हैं, ठीक है। आपके पास आज का दिन है, कल का दिन है, मंडे को आपको बताना है। हाँ, क्वेश्चन नंबर 3 के अंदर देखो न्यूमेरिकल्स है ना, सिग्निफिकेंट फिगर वगैरह ये सब के वो पूरे करने हैं, और 4 में न्यूमेरिकल्स है पूरे अपने चैप्टर में जितने भी डिस्कस करें उसके बेस्ड पूरे करने हैं। तो आपके पास आज और कल का टाइम है, आपके पास डाइजेस्ट है, आप रेफरेंस का रेफर करके, लेकिन सॉल्व करेंगे अपने मेथड से, रेफर करने के लिए आप वहां रेफर करेंगे, ठीक है।
अभी पीछे के क्वेश्चन में करवाने जाऊंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो मैंने सारे टाइप करवा चुके हैं, उसको अभी आपको करना है। मैं अभी नेक्स्ट चैप्टर आपको पढ़ाऊंगा, बताओ जरा ये। अगला चैप्टर हम लोग पढ़ने जा रहे हैं स्ट्रक्चर ऑफ एटम, नहीं रेडॉक्स कर लेते, रेडॉक्स, रेडॉक्स रिएक्शन करवा रहा हूं मैं नेक्स्ट। हेलो।